तो हेलो इंजीनियर, स्वागत है आपका फिर से एक बार। मैं हूं इंजीनियर टिकेश कुमार और जियो टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन के इस कोर्स पे स्वागत है आपका। तो हम लोग जियो टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन में अभी जो स्टडी कर रहे हैं वो है हमारा स्टडी ऑफ रीजनल जियोलॉजी। तो यहाँ पे आज हम लोग देखने वाले हैं compaction of soil. Compaction क्या होता है, कैसे करते हैं, कौन कौन से मैकेनिकल मीन्स होते हैं, किस किस टाइप के सॉइल पे कैसे हम लोग जो है इक्विपमेंट्स और टूल्स को इंप्लीमेंट करते हैं, तो इसी पे पूरा बात करेंगे। और जानना चाहते हैं क्या है compaction, कैसे करते हैं, तो वीडियो में बने रहिए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। तो आप सभी को पता है कि सॉइल हमारा एक कॉमन बिल्डिंग मटेरियल है जो कि हर जगह यूज होता है। जैसे मैं बात करता हूं रिटेनिंग वॉल के बैक साइड जो हम लोग फिलिंग करते हैं, या फिर हम लोग आरी वॉल बनाते हैं तो उसमें जो फिलिंग करते हैं, हम लोग जो बिल्डिंग बनाते हैं वहाँ पे प्लिंथ में फिलिंग करते हैं, फाउंडेशन पे फिलिंग करते हैं, डैम बनाते हैं तो उसको कोर को फिलिंग करते हैं, और रोड बनाते हैं तो उसमें सबग्रेड में जो है सॉइल की यूज होता है। मतलब किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के पहले हमको सॉइल की ज़रूरत पड़ती है और किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छे से स्टेबल और सेफ तरीके से खड़ा रखने के लिए एक स्ट्रॉन्ग स्टेबल बेस की जो है ज़रूरत पड़ती है और स्ट्रॉन्ग सॉइल जो है उस लोड को ले पाए, इसके लिए हम जो है सॉइल को तैयार करते हैं ताकि उस लोड को बियर कर पाए। जैसे कि नॉर्मली ये देखा जाता है कि जो हमारा सॉइल है जो नेचुरल कंडीशन में होता है वहां पे जो है सॉइल 3 फेज सिस्टम में होता है। मतलब सॉइल पे मिक्सचर होता है, वो उसमें एयर भी होता है, उसमें वाटर भी होता है, उसमें सॉलिड्स भी होते हैं। बट हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, compaction के थ्रू आपका एयर जो है उसको जो है एक्सपेल आउट करवा रहे हैं और उसके थ्रू जो है सॉइल को डेंसिफाई करने के कोशिश कर रहे हैं। तो आप सभी को पता है कि हमारा जो सॉइल होता है वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं। अब उस पार्टिकल्स के बीच में कुछ वॉइड्स होते हैं। अब वो जो वॉइड्स होता है वो क्या होता है, लोड आने के बाद क्या होता है, उसमें जो कंप्रेशन लगता है और कंप्रेशन लगने की वजह से वो जो है सेटल होता है, अपना वॉल्यूम चेंज करता है। और वैसे ही जब अगर हम किसी बिल्डिंग को बनाएं और उस बिल्डिंग को बनाने के बाद हमने डायरेक्टली बिना कॉम्पैक्ट किए उसकी लोड दे दिए, तो वहां पर क्या होगा, आपका सॉइल जो है वो सेटल होगा, उसके साथ साथ आपकी बिल्डिंग भी सेटल होगी और उसमें जो है डैमेजेस जो है वो देखने को आपको मिलेगा। तो ऐसी सारी फेलियर से बचने के लिए हमको क्या होगा, सॉइल को डेंसिफाई करना होगा। इसी को हम लोग बोलते हैं compaction of soil.
आज इस कॉम्पिटिटिव जॉब मार्केट में जहां जॉब पाना मुश्किल है, वहीं सिविल गुरुजी से ट्रेंड इंजीनियर्स अच्छी करियर ग्रोथ कर रहे हैं, क्योंकि सिविल गुरुजी की ऑनलाइन Training डिजाइन की गई है इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, जहां आप एक्सपर्ट ट्रेनर के साथ सीखते हैं एस्टिमेशन निकालना, सर्वेइंग करना, QS and RA निकालना, BBS निकालना, बिल बनाना, कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडरिंग के साथ और भी इंपॉर्टेंट स्किल्स आपके टाइम शेड्यूल की फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से और इंडिया के सबसे अफोर्डेबल कॉस्ट में भी। तो अभी फोन उठाओ और कॉल लगाओ 9111001234 पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके अधिक जानकारी भी ले लो।
जैसे कि आप जो है यहाँ पे एक इमेज में देख सकते हैं, यहाँ पे आपका फाउंडेशन के नीचे वाला पार्ट जो है अच्छे से कॉम्पैक्ट नहीं था और पानी आने की वजह से यहाँ पे जो है सेटल हुआ और सेटल होने के बाद जो है आप इस बिल्डिंग की हालत यहाँ पे देख सकते हैं सेटलमेंट की वजह से इस तरीके से जो है इसमें डैमेज जो है वो देखने को मिल रहा है। वहीं पे आप जो है इस कंपैरिजन वाले इमेज से देखेंगे कि जहां पे हमने सॉइल को कंपैक्ट करके रखा है वहां पे हमारा जो बिल्डिंग है वो काफी ज्यादा स्टेबल है और उसमें जो है डैमेजेस नहीं दिखेंगे। लेकिन अगर वहीं पे नॉन कॉम्पैक्टेड सॉइल पे अगर आप लोड दे रहे हैं किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर का, तो वहां पे जो है सेटलमेंट होने के चांसेस ज्यादा रहेगा और एक्सेसिव सेटलमेंट हुआ तो वहां पे आपका बिल्डिंग जो है डैमेज होगा। चलिए तो समझ लेते हैं compaction होता क्या है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे इमेज में कि यहाँ पे आपको सॉइल का सॉलिड्स भी दिखेगा, एयर का वॉइड्स भी दिखेगा और वाटर भी दिखेगा। अब इन सारी चीज़ों को मिलकर जो बनता है हमारा वो होता है सॉइल। अब हमको सॉइल को अगर डेंसिफाई करना है तो वहाँ पे उसके वॉइड्स को क्या करना पड़ेगा, रिड्यूस करना पड़ेगा। हम सॉइल को पहले ही उसको वॉल्यूम को क्या कर दे रहे हैं, कंप्रेस कर दे रहे हैं, ताकि जब लोडिंग आए तो उसमें जो है सेटलमेंट जो है वो कम से कम हो, और कम से कम सेटलमेंट होगा, सॉइल डेंसिफाई रहेगा तो उसकी स्ट्रेंथ अच्छी रहेगी, उसकी स्टेबिलिटी अच्छी रहेगी, उसकी बीयरिंग कैपेसिटी जो है वो अच्छी रहेगी और आपका जो बिल्डिंग है वो लाइफ लॉन्ग चलेगी। तो मेन हम यहाँ पे क्या करते हैं, किसी भी मैकेनिकल मीन्स के थ्रू या इक्विपमेंट्स या टूल्स के थ्रू जो है हम क्या करते हैं, सॉइल को कंपैक्ट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। और ये जो है compaction जो है एक शॉर्ट टर्म प्रोसेस है जिसमें हम क्या करते हैं, सॉइल को कॉम्पैक्ट करते हैं by the action of mechanical means, जिसमें जो है एक्सपल्सन ऑफ एयर होता है, मतलब जो भी वॉइड्स पे एयर होंगे वो जो है एक्सपेल आउट होता है, जिसकी वजह से compaction जो है आपको मिलता है। ये जो compaction होता है इसको करने के लिए हमको डायनेमिक लोडिंग लगानी पड़ती है, जैसे हम रोलर वगैरह लगाते हैं, रैमिंग करते हैं, या फिर हम जो है कॉम्पैक्टेड प्लेट जो है वो चलाते हैं। चलिए जानते हैं हम लोग जो है compaction का प्रोसेस क्या होता है। तो यहाँ पे आपने कई बार सुना होगा कि हम जो है compaction जब करते हैं, जैसे कि बिल्डिंग का प्लिंथ फिलिंग करते हैं या फिर हम लोग जो है रोड का लेयर्स बनाते हैं, तो वहां पे आपको एक ही बार में पूरा का पूरा लेयर जो है वो नहीं दिया जाता। हम क्या करते हैं वहां पे 200-200 mm का या फिर 100 mm का, 150 mm का लेयर वाइज जो है वहां पे compaction जो है वो करते हैं। और जब एक लेयर का compaction पूरे तरीके से हो जाता है then फिर हम जो है उसके ऊपर दूसरा लेयर डालते हैं और उसको भी कॉम्पैक्ट करते हैं। और compaction को अचीव करने के लिए कुछ मात्रा में हम जो है वाटर भी मिलाते हैं। वो वाटर जो है कितना होना चाहिए उसी को हम लोग जो है ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट करते हैं। और ये टेस्ट के थ्रू जो है आपको ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट और मैक्सिमम dry density जो है अचीव होती है। तो ये जो टेस्ट देख रहे हैं आप, टाइप्स ऑफ compaction test, इसमें जो है दो टाइप्स के टेस्ट जो है हम हमारे IS code में देखते हैं। एक है हमारा स्टैंडर्ड प्रॉक्टर टेस्ट और एक हमारा मॉडिफाइड प्रॉक्टर टेस्ट। तो इसके लिए जो है IS code की गाइडलाइंस है जिसको हमको फॉलो करना पड़ता है। जैसे कि अगर हमको स्टैंडर्ड प्रॉक्टर टेस्ट करना है या उसी को हम लोग लाइट वेट compaction test भी बोलते हैं, ये जो हमारा IS code 2720 part number 7 में है। और हमारा मॉडिफाइड मतलब हैवी compaction test जो है 2720 पार्ट नंबर 8 में है। तो ये टेस्ट जो है हम लोग जो है पूरा परफॉर्म किए हुए हैं। टेस्ट वाले पार्ट में इसका वीडियो जो है आपको मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं हम लोग compaction इक्विपमेंट की कि कैसे टाइप का जो इक्विपमेंट है किस तरीके के सॉइल पे और कैसे टाइप के प्रोजेक्ट्स पे आपका सूटेबल रहेगा। तो सबसे पहली बात करते हैं हम लोग रैमर्स की, रैमर्स या फिर टेम्पर्स। तो यहाँ पे आप इमेज में देखेंगे इसको हम लोग बोलते हैं रैमर्स, ठीक है। और ये जो है सभी तरीके के सॉइल्स पे यूज कर सकते हैं हम, लेकिन ये कैसा एरिया आपको दिख रहा है, काफी कंफाइंड एरिया दिख रहा है। यहाँ पे हम रोलर लेके नहीं आ पाएंगे, यहाँ पे हम लोग प्लेट वाइब्रेटर लेके नहीं आ पाएंगे। तो ऐसी जगहों पे कंफाइंड एरिया पे जो है हम रैमर्स या टेम्पर्स का यूज करते हैं। टेम्पर्स जो है हम लोग मैनुअली यूज करते हैं और ये जो रैमर्स जो है ये मैकेनिकली मशीन से वाइब्रेशन जो है वो होती है और उसकी वजह से compaction सॉइल में होता है। चलिए दूसरा इक्विपमेंट जो है इसको हम लोग बोलते हैं स्मूथ व्हील्ड रोलर। तो ये स्मूथ व्हील्ड रोलर जो क्या करता है, कैसे टाइप के सॉइल में यूज करते हैं हम लोग इसको? क्रश्ड रॉक या फिर ग्रेवल या सैंड होता है, वहां पे इसका यूज करते हैं। तो रोड कंस्ट्रक्शन के लिए आपने देखा होगा ये वाला जो रोलर है इसको ज्यादातर यूज किया जाता है। तीसरा आता है हमारा न्यूमेटिक रोलर। तो ये जो न्यूमेटिक टायर रोलर आप देख रहे हैं, ये जो है आपका सैंड, ग्रेवल, सिल्ट, क्ले, इस तरीके के सॉइल में जो है इसको यूज किया जाता है। और न्यूमेटिक टाइप का जो रोलर होता है इसको जो है यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सॉइल पे यूज नहीं करते हैं। यूनिफॉर्मली ग्रेडेड कहने का मतलब ये कि उसमें सारे पार्टिकल जो है सेम साइज के होते हैं, तो उसमें जो है ये जो है इफेक्टिव नहीं होता है। तो इस न्यूमेटिक टायर रोलर को हम लोग बेस बनाने के लिए, सब बेस बनाने के लिए, इम्बैकमेंट बनाने के लिए और हाईवेज के और एयरफील्ड्स मतलब एयरपोर्ट के जो भी इम्बैकमेंट बनता है और अर्दन डैम का जो इम्बैकमेंट बनता है उसके लिए जो है न्यूमेटिक रोलर का यूज किया जाता है। चौथा आता है हमारा फुट सिप रोलर। तो ये फुट सिप रोलर जो होता है, यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके का पैटर्न जो है वो बने होते हैं, इसमें जो है कुछ हैडल्स जो है वो बाहर निकले होते हैं। ये क्या करता है, आपका जो कोहेसिव सॉइल है उसमें यूज किया जाता है। तो जो प्योर कोहेसिव सॉइल होता है जिसको हम लोग क्ले बोलते हैं, वहां पे जो है इसका यूज किया जाता है। वो जो है सॉइल की स्ट्रक्चर को तोड़ के उसको डिस्पर्स करता है और उसमें compaction को अच्छे तरीके से करने के लिए इसमें नीडिंग एक्शन के थ्रू जो है यहाँ पे सॉइल को कॉम्पैक्ट किया जाता है। तो जब भी अर्दन डैम का कोर बनाया जाता है तो ये वाले फुट रोलर जो है उसका यूज किया जाता है, क्योंकि वहां पे अर्दन डैम के कोर जो बनता है उसमें जो है कोहेसिव सॉइल का यूज किया जाता है ताकि उसमें वाटर का सीपेज कम हो। पांचवा आता है हमारा वाइब्रेटरी रोलर। और ये जो वाइब्रेटरी रोलर है आप देख पा रहे हैं, इसको जो है कोहेजन लेस सॉइल पे यूज करते हैं। कोहेजन लेस सॉइल कहने का मतलब आपका ग्रेवल हो सकता है, आपका सैंड हो सकता है। तो सैंड में हम ज्यादातर इसको यूज करते हैं और इसको जो है ऑयल स्टोरेज टैंक का इम्बैकमेंट बनाने के लिए यूज करते हैं। जैसे कि आपका सऊदी अरबिया वाला पार्ट ले लीजिए, वहां पे जो है आपके रेत वाला पार्ट में बहुत सारा ऑयल मिलता है और वहां पे जो है ऑयल स्टोरेज जो है बनाया जाता है और उसका जो एम्बैकमेंट है वो रेत से बनाया जाता है। तो वो जो एम्बैकमेंट होता है उसमें जो वाइब्रेशन के थ्रू जो है compaction जो है वो किया जाता है। चलिए बात करते हैं हम लोग बेनिफिट्स ऑफ compaction के। तो यहाँ पे देखो क्या होगा, आपका compaction करने से आपको एक ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट और dry density जो है पता चलती है। तो यहाँ पे आप जो है एक ग्राफ देखेंगे, जो हम पूरा टेस्ट परफॉर्म करते हैं उसके बाद जो ये ग्राफ बनता है और वो ग्राफ जो है कुछ इस तरीके से बनता है जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपका एक जो वाई एक्सिस है यहाँ पे आपको dry density दिखेगा गामा डी जिसको हम लोग बोलते हैं, और एक तरफ एक्स एक्सिस में आपको मॉइस्चर कंटेंट दिखेगा जिसको हम लोग डब्ल्यू से इंडिकेट करते हैं। अब यहाँ पे आपको इस ग्राफ में एक पीक पॉइंट मिलेगा। इस पीक पॉइंट पे अगर इसको हम लोग हॉरिजॉन्टली एक्सटेंड करें तो हमको जो है गामा डी मिलेगा, मतलब मैक्सिमम dry density मिलेगा। और इसी को हम लोग जो वर्टिकली नीचे एक्सटेंड करें तो यहाँ पे हमको मिलेगा ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट। अब ये वो वाटर कंटेंट है जिसपे हमको हमारी सॉइल की कॉम्पैक्टनेस जो है सबसे अधिक मिलेगी, सबसे ज्यादा मिलेगी, उसी को हम लोग बोलते हैं ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट। मतलब एक ऐसा वाटर कंटेंट, उस वाटर कंटेंट को मिलाने पर सॉइल जो है मैक्सिमम से मैक्सिमम जो है compaction जो है वो देगी। तो यहाँ पे आपका डेंसिटी अगर बढ़ती है तो उससे क्या होगा, आपकी परमेबिलिटी जो है सॉइल पे कम होगी, वॉइड्स जो है कम होंगे और सीपेज जो है वो कम होगा। और compaction से हमको क्या क्या फायदा हो सकता है, हमारा वॉइड रेशो कम होगा, बेरिंग कैपेसिटी सॉइल की बढ़ जाएगी, पोरोसिटी जो है वो कम हो जाएगी, आपकी शियर स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा, परमेबिलिटी कम होगी और एंगल ऑफ फ्रिक्शन जो है वो बढ़ जाएगा। चलिए अब हमारा जो compaction कर्व जो मिलता है टेस्ट के दौरान, इस compaction कर्व को हम लोग देखते हैं। यहाँ पे आप लोग देखोगे तो दो साइड आपको दिखेगा, एक ड्राई ऑफ ऑप्टिमम और एक दिखता है आपको वेट ऑफ ऑप्टिमम, मतलब ड्राई साइड और वेट साइड।
मतलब यहाँ पे अगर मैं बोलूँ कि यहाँ से मैं इसको एक्सटेंड करके यहाँ पे लाता हूँ तो मुझे यहाँ भी कोई गामा डी मिलेगा, लेकिन इसको और एक्सटेंड करके लेके जाता हूँ तो यहाँ भी सेम गामा डी मिलेगा। मतलब मेरे को यहाँ पे अगर देखूंगा तो कुछ अलग वाटर कंटेंट रहेगा, लेकिन उसको सीधा एक्सटेंड करके यहाँ पे नीचे लाऊंगा तो सेम वाटर कंटेंट में मुझे वही जो गामा डी है वो मिल रहा है, लेकिन एक मुझे ड्राई साइड में मिल रहा है, एक मुझे वेट साइड में मिल रहा है। तो ये जो ड्राई साइड और वेट साइड का कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा है कि हमको हमारे कौन से टाइप का प्रोजेक्ट चल रहा है उसके अकॉर्डिंगली हमको वेट साइड में हमको जाना है या फिर ड्राई साइड में जाना है, कैसा हमको compaction चाहिए वो जो है उस प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग जो है डिपेंड करता है। तो इसको मैं जो है आपको आगे स्लाइड में ये चीज बताने वाला हूं, ठीक है। नेक्स्ट जो कर्व दिख रहा है आप लोग को, इसमें देखेंगे तो एक तरफ लिखा हुआ है लो एफर्ट, एक तरफ लिखा हुआ है हाई एफर्ट। मतलब यहाँ पे एक चीज आपको देखने को मिलेगा कि आप जो है जितना कॉम्पैक्टिंग एफर्ट जो है जितना ज्यादा लगाएंगे तो कम ही वाटर कंटेंट में आपको जो है गामा डी मैक्सिमम जो है जल्दी ही मिल जाएगा। मतलब यहाँ पे अगर मैं मान के चलता हूँ कि मैंने 8 टन का रोलर यूज़ किया, तो 8 टन का जब रोलर मैंने यूज़ किया तो मुझे ये वाली कर्व मिली, ठीक है। अगर मुझे गामा डी मैक्सिमम देखना पड़ेगा तो इसके टिप से मैं क्या करूँगा, इधर एक्सटेंड करूँगा, ठीक है। ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट देखना होगा तो मुझे नीचे वर्टिकली इसको मैं क्या करूँगा, एक्सटेंड करूँगा, तो यहाँ पे मुझे ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट मिलेगा। लेकिन मैं यहाँ पे कॉम्पैक्टिंग एफर्ट को बढ़ा देता हूँ, 8 टन की जगह मैं 10 या 12 टन का रोलर यूज़ करता हूँ तो इसका कर्व कुछ जो है ये इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा, मतलब लेफ्ट साइड जो है ये शिफ्ट हो जाएगा और अप साइड चले जाएगा। तो यहाँ पे आपका गामा डी और उससे ज़्यादा मिलेगा, कॉम्पैक्टिंग एफर्ट आपने बढ़ाया तो, और ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट जो है वो कम मिलेगा। मतलब कम मॉइस्चर कंटेंट पे ही जो है आप अच्छा डेंसिटी जो है वो अचीव कर पाएंगे। चलिए अब कुछ ऐसे प्रॉपर्टीज के बारे में देखते हैं जहां पे आपको ड्राई ऑफ ऑप्टिमम में और वेट ऑफ ऑप्टिमम में क्या कंडीशन जो है वो बनते हैं। तो मैं फिर से एक बार आपको बता देता हूं, ये जो कर्व आप लोग को दिख रहा है, इस कर्व में यहाँ पे हमने जो सबसे टिप वाला जो पॉइंट है, सबसे हाईएस्ट पॉइंट है, इसको एक्सटेंड किए, इधर हमको गामा डी मिला और इधर हमको क्या मिलेगा, ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट मिलेगा। अब इस कर्व को देखोगे आप इस तरीके से, मैं कोई भी पॉइंट यहाँ से एक्सटेंड करके लेके जाऊंगा तो यहाँ पे और यहाँ पे सेम गामा डी मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे वाटर कंटेंट जो है वो अलग अलग होगा। अब एक जो वाटर कंटेंट है इधर वाला, इसको हम लोग बोलेंगे वेट ऑफ ऑप्टिमम, क्योंकि इसमें जो है वाटर कंटेंट ज़्यादा लग रहा है, और इधर जो है सेम गामा डी मिल रहा है लेकिन कम वाटर कंटेंट में, जिसको हम लोग बोलेंगे ड्राई साइड, मतलब ड्राई ऑफ ऑप्टिमम बोलेंगे। तो कोई भी हमारा प्रॉपर्टी, जैसे कि हमारा डेंसिटी हो गया, वाटर डिफिशियंसी, परमेबिलिटी, ये जो कैसे बिहेव करेगा, तो यहाँ पे देखोगे आप डेंसिटी की बात करें तो ड्राई ऑफ ऑप्टिमम में आपका डेंसिटी जो है हाई रहेगा और वेट ऑफ ऑप्टिमम में स्लाइटली लोअर रहेगा। वाटर डिफिशियंसी की बात करें तो वाटर जो है जाहिर सी बात है ड्राई ऑफ ऑप्टिमम में कम रहेगा और वेट ऑफ ऑप्टिमम में आपका जो है वाटर जो है Comparison to dry of optimum ज़्यादा रहेगा। परमेबिलिटी की बात करें तो परमेबिलिटी जो है ड्राई ऑफ ऑप्टिमम में कम होता है और वेट ऑफ ऑप्टिमम में ज़्यादा होता है। कंप्रेसिबिलिटी की बात करें तो ये जो है ड्राई ऑफ ऑप्टिमम में लोअर रहेगा और यहाँ पे हायर रहेगा। अगर लोअर स्ट्रेस की बात करें, अगर हम लोड को कम देते हैं उस समय जो है ड्राई ऑफ ऑप्टिमम में स्टेबल रहता है और इसमें जो है आपका सेटलमेंट का पोटेंशियल जो है वो बना रहता है। और वैसे ही हाई स्ट्रेस की बात करें तो ड्राई ऑफ ऑप्टिमम स्टेबल रहता है लेकिन आपका वेट ऑफ ऑप्टिमम जो है उसमें सेटलमेंट का पोटेंशियल जो है वो बना होता है। और वैसे ही स्वेल एबिलिटी, श्रिंकेज और आपका पोर वाटर प्रेशर, ये सारी चीज़ों का भी आपको यहाँ पे दे दिया गया है कि कब कौन सी कंडीशन बनती है। चलिए अब लास्ट हम लोग बात कर लेते हैं कि कैसा हमको किस तरीके का अगर हमारा प्रोजेक्ट है तो हम कैसा ड्राई ऑफ ऑप्टिमम सिलेक्ट करें या वेट ऑफ ऑप्टिमम सिलेक्ट करें। मतलब जैसे कि मैं बात कर रहा हूं कि जैसे मैं एक डैम बना रहा हूं और एक मैं रोड का एम्बैंकमेंट बना रहा हूं, मुझे गामा डी दो अलग अलग वाटर कंटेंट पे एक ही मिल रहा है, तो मैं कौन से वाला वाटर कंटेंट को जाऊं जो मेरे को मेरे स्पेसिफिक प्रोजेक्ट में मुझे उसका फायदा मिले, उसकी प्रॉपर्टीज जो है मुझे बेनिफिट पहुंचाए। तो यहाँ पे जैसे हम लोग कुछ एग्जाम्पल लिए हुए हैं, जैसे core of earthen dam. Core of earthen dam आप देखेंगे जो ये अर्दन डैम है, इसका जो कोर है, उसका जो सेंटर वाला पार्ट है, उसको कुछ इस तरीके से बनाया जाता है कि यहाँ पे ऐसे टाइप का सॉइल हम कॉम्पैक्ट करते हैं कि वहाँ से जो सीपेज है वो कम से कम हो, वहाँ से जो वाटर का लॉस है वो कम से कम हो। तो जब भी हम कोर ऑफ अर्दन डैम बनाते हैं तो हम वेट ऑफ ऑप्टिमम पे जाते हैं, मतलब हम कर्व के दूसरे साइड में जो गामा डी मिलेगा उसके अकॉर्डिंगली उस ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट और उस गामा डी के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, वो जो हमारा सॉइल है उसको कॉम्पैक्ट करेंगे उतने वाटर कंटेंट में, ठीक है। तो ये क्या करता है, आपका जो परमेबिलिटी है उसको रिड्यूस करता है और क्रैकिंग को भी क्या करता है, रोकता है, ठीक है। वैसे अब बात करते हैं होमोजीनियस एम्बैंकमेंट की। जैसे हम रोड हाईवे बनाते हैं, एक्सप्रेसवे बनाते हैं, तो वहां पे हमको होमोजीनियस एम्बैंकमेंट जो है वो बनानी पड़ती है, तो वहां पे हमको ड्राई ऑफ ऑप्टिमम की जरूरत पड़ती है। तो ड्राई ऑफ ऑप्टिमम में जाने पे क्या होता है कि हमारा पोर वाटर प्रेशर जो है वो जो है बिल्टअप होने से रुक जाता है। इस चीज़ का बेनिफिट जो है हमको ड्राई ऑफ ऑप्टिमम में मिलता है। अगर वहीं पे हम जो सबग्रेड की बात करें, सबग्रेड ऑफ पेमेंट की बात करें, तो इसमें हम जो है वेट ऑफ ऑप्टिमम पे जाते हैं। वेट ऑफ ऑप्टिमम में सबग्रेड में इसलिए जाना पड़ता है कि वहां पे जो है वॉल्यूम चेंजेस जो है वो कम हो जाता है। तो इंजीनियर्स, ये था हमारा पूरा compaction, हम कैसे compaction करते हैं और उसका एप्लीकेशन क्या है, इसके बारे में हमने बात किया। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप जो है नीचे पे अपना डाउट लिख सकते हैं, मैं आपको हर एक सवाल का जवाब दूंगा। और जैसे हमने compaction को पढ़ा वैसे ही कंसोलिडेशन क्या होता है नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए सिविल गुरुजी के साथ। धन्यवाद।